नमस्कार दोस्तों इस वक्त की तमाम बहुत बड़ी खबरे मुख्य समचार आप लोगों के लिए ले करके आए हैं दोस्तों जहां पर एक एक करके चलेंगे दिन भर की सभी बड़ी खबरें आप तक पहुंचाएंगे आगे इसी वीडियो में जहां पर दोस्तों जानेंगे पहली बड़ी खबर में कि CGI सहित साथ चचो का एतिहासिक फैसला पूरा देश हो गया है रान राजनितिक पार्टियों में मचा है हड़कंप क्या कुछ यहां पर CGI ने फैसला दिया है जानेंगे इसके साथ ही बताएंगे खबर में कि तमिलाडू में PM मोदी के दोरे का अस्त विरोध दिखाए गए है काले जंडे और वहीं जानेंगे कि दिल्ली में बजट यहां पर पेस किया गया है केजरिवाल ने चला है बहुत ही बड़ा दाओ बीजेपी हार सकती है सातो ही लोगसभा की सीटे और वहीं बताएंगे कि राहुल गांधी ने खोली है केंद कर दिये चारी बीजेपी में मच हड़कम पिसी प्रकार की तमाम बहुत बड़ी खबरे दोस्तों आगे जानेंगे इसी वीडियो में खबरों की तरह बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आप लोग भी यहीं मानते हैं कि लोगसभा के चुराओं में इंडिया कड़बनन जब सुप्रीम कोड का सांसदों को कानूनी चूट देने से साफ हिंकार चिहां दोस्तों बेहद ही बड़ी खबर आ रही है नोट के बदले वोड केस में सुप्रीम कोड का एतिहासिक फैसला आ चुका है साथ जजों की समिधान पीट ने पिछला फैसला पल्टा है समिधान की छूट नहीं है इसके साथ ही वोड के लिए नोट लेने वालों पर केस चलेगा ही चलेगा घूस लेने पर कोई भी वेसे सदिकार नहीं ये दो टू कहना है सुप्रीम कोड का वकील अस्वनी उपाध्याई ने कहा है कि या जे सुप्रीम कोड की साथ जजों की बेंच ने एतिहासिक फैसला दिया है और इसमें अपने पुराने फैसले को भी ओवर रूल कर दिया है इसमें कहा गया है कि अगर कोई भी विधाय किया सांसद पैसे लेकर के सवाल या फिर वोड करता है तो उसे किसी भी तरह की यहाँ पर प्रतिरच्छा प्राप्त नहीं होगी उसक चार के मामले में सुप्रीम कोड का दो टू कहना है कि कोई भी समझोता नहीं किया जाएगा अगर आप लोग भी इस फैसले से सहमत हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजेगा अपना समर्थन दर्ज करवाईएगा एक और पड़ी खबर बताते चलें दिल्ली के अंदर इंडिया कडवन्दन को लेकर के यहाँ पर पेहद ही पड़ी अपडेट आ रही है इंडिया कडवन्दन साप करेगा बीजेपी का सोपड़ा केजरिवाल ने आज यहाँ पर अपने सरकार का बजट पेस किया है केजरिवाल सरकार की बड़ी घोशना दिल्ली में 18 साल से कि यहां पर पड़ी घूशना की है जिसके बाद बीजेपी में हड़कंप दोस्तों मचा हुआ है दिल्ली के अंदर इस बार के लोग सभा के चुनाव में बीजेपी को बड़ा जटका लगना तैमाना जा रहा है इसके साथ ही दोस्तों एक और बड़ी खबर आ रही है बताते चले प्रधान मंत्री मोदी चार से छे मार्च गो यहां पर तेलंगाना तमिलनाडू उडिसा पश्य मंगल और बिहार के दोरे पर रहेंगे लेकिन इस बीच बताते चले चन्नाई से खबर आ रही है जहां पर कॉंग्रस की नेता कीवी थांगा का बालू के नितरत में तमि परदोस्त तरीके से उनकी यात्रा का विरोध किया है दोस्तों बताते चले बेहदी बड़ी अपडेट आ रही है पश्य मंगाल से जहां पर कॉलकाता हाई कोड के जश्टिस अब जीद गंगो पाद्याय देंगे इस्तीफा बंगाल से लड़ सकते हैं लोग सभा का चुना इस पूरे मामले पर संजे राउत ने सवाल खड़े किये हैं जीहां दोस्तों आप लोगों को बताते चलें उद्धब बला सहब ठाकरे के नेता यहां पर जो संजे राउत हैं उन्होंने कहा कि अगर यहां पर हाई कोड और सुप्रीम कोड के मौजूदा जज इस्तीफा द पर अभजीद गंगोपाधियाई के उपर तमाम तरहें के सवाल दोस्तों खड़े कर दिये हैं और तंजभी कसा है कि ये लोग सब सरकार के लिए ही काम कर रहे हैं माना जो रहा है कि अभजीद गंगोपाधियाई बीजेपी में सामिल होकर के लोग सबह का चुनाओ भी लड़ सकते हैं बीजेपी के टिकट पर बताते चलें कि अभजीद गंगोपाधियाई की टिमसी के साथ में लगातार यहाँ पर अनबन देखने को मिली है लगातार टिमसी अनिकी सरकार जो है पश्यमंगाल में और अभजीद गंगोपाधियाई आमने सामने नजर आते हैं और इन पर बेद भावपून आधेस पा पर रहुल गांधी ने उठाए सवाल बोले खाली पदो पर भी कुंडली मार करके बैठे हैं पियम कॉंग्रेस के पूरवध्यच और सांसद रहुल गांधी ने रोजगार के मुद्दे पर प्रधान मंतरी मोधी पर जोरदार हमला बोला है उन्होंने पियम मोधी की नियत सवाल खड़े कर दिये रहुल गांधी ने सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट के जुरिया आरोप लगाया है कि पियम मोधी की रोजगार देने की नियत ही नहीं है नए पद निकालना तो दूर की बात है वहा केंदर सरकार के खाली पड़े पदो पर भी में प्रमुख रूप से रेलवे में दो दतमलब 93 लाख गरी मंतराले में एक दसमलब 43 लाख और अच्चा मंतराले में 2.64 लाख पद खाली हैं इंडिया घडवनन की सरकार बनते ही इन पदो पर योवाँ को तदकाल प्रभाव से नौकरी दी जाएगी यहाँ पर रहुल ग अंधली सामने निकल की आई है आप लोगों को बताते चलें बीजेपी लगतार तमाम तरहें के अधगंडे अपनाती है चुनाओ जीतने के लिए मेर के चुनाओ में पूरे देश ने देखा क्या हुआ तब जाकर के CGI ने यहाँ पर वोटों की गिंती की और बीजेपी को त असल की है जीत बीजेपी ने आम आदमी पार्टी के तीन पारसदों को यहाँ पर अपने पाले में कर लिया था या कहलीजिये खरीद लिया था पूरे मामले पर बताते चलें चंडीगर नगर निगम के सीनियर डिप्टी मेर चुनाओ में बीजेपी के कुल जीत संधुने आम आदमी पार्टी के उमिदवार को हरा दिया है बीजेपी उमिदवार को 19 वोट मिले है तो आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस के संयुक्त प्रत्यासी गुर्परीत गावी के पच्च में 17 वोट डाले गय थे जबकि उनके एक वोट को इन्वैलिड करार दे दिया गया जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए अगर दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजेगा ज्यादा से ज्यादा इन घबरों को दोस्तों मुक्य समचारों को शेर कीजेगा आपने सभी दोस्तों में और चैनल पर ना है त दोफ्तों चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो देखने के लिए आप सभी दोफ्तों का बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय भारत